अखिल बारतिय कॉंग्रेस कमिटी की अद्रक्षा शीरमत सुने गांदी जी ने जो नव संकल्प चिंतिन शिवर कायोजन किया है उसमें तीन दिन तक उदेपूर में देश भर के कॉंग्रेस के लगपक चार सो से ज्यादा एक अत्रित हो रहे हैं और मुझे लगता है कि AICC ने और सुन्य गांदी जी ने बहुत सोच समझ कर इस नव संकल्प चिंतिन शिवर को बुलाया है एक बहुत महत्पूर समय पर बुलाया है क्योंकि दो-तीन राज़ों के चुनाव इस साल हैं अगले साल कुछ राज़ों के चुनाव हैं और लोकसभा के चुनाव भी अब दो साल के बाद होने वाले हैं ये बात सच है कि देश में एंडी और भाज़पा को राश्ट्रे स्थर पर एक नैश्टनल लेवर पर अगर कोई चुनावती देकर हरा सकता है तो वो पार्टी सिर्फ कॉंग्रेस पार्टी है और कॉंग्रेस पार्टी के साथ साथ हमारी जो सेयोगी दल हैं उन सब को साथ लेकर हम लोग ऐसी रणीत बनाना चाहते हैं कि देश में जो जोनद मुद्दे हैं उन मुद्दों से द्यान भथका कर केंद की सरकार लोगों को प्रमित करने का कम लगतार कर रही है केंद की सरकार को बाजपा को अब आठ साल पूरे हो गए इन आठ सालों का लेखा जो का उसका श्वेत पत्र उनके पौफर्मित रिपोर्ट वो अधार होनी चाहिए बाजपा को आगे अभी राजनीत करने के लिए लेकिन आज जो अर्थवस्ता का बुरा हाल है आज महंगाई चरम सीमा पर पहुँच चुकी है आज छटनी हो रही है कार खाने बंद हो रहे हैं देश में एक तरह की मिसमैनेजमेंट व्यापक हो चुकी है बजाए उसका जवाब देने के या अपने कारेपराने को ठीक करने के भाजपा के राजनीत रही है कि देश में हमेशा आरूपी राजनीत करें आज भी गैस का सिलेंडर जो हजार रुपे का हो गया पेट्रोल लिजल सवा सो रुपे लिटर पहुँच गया खाने के समान की चीजें महेंगी हो रही है आज भी वो पीछे मुड़कर यूपीय सरकार को बनमोहन सिंग जी को और कॉंगर्स पार्टी को दोश देते हैं इन आठ सालों में आपने क्या वेकलपिक वरस्ता त्यार की है उसका कोई जवाब आता नहीं है इस चिंतिन शिमर के माध्यम से अल लोगों ने समबाद किया है और जो एकनौबिक इशूज है और मैं समझता हूँ जो नौजमान वर्ग है जो मध्यम वर्ग है जो आज इस आर्थिक अववस्ता का शिकार है उन लोगों की अवाज बनकर हम सरकों पर आएंगे देश में वास्त्विक्ता का जो परीचे है व लेकर चर्चा होगी और नौजवानों के लिए भी हम लोगों का जो कॉंगेस का शुरू से एक दाइत वरा है यहां से ग्रूप से कि युवाओं को राजनीत की अगनिम पंती पर लाकर खाड़ा करना यह काम कॉंगेस के नित्यतुन हमेशा से किया है इस दिश्ट्री से य जैसे AIC से नहीं कई बार कहा यह सिर्फ संबाद का या सिर्फ पेपर तयार करने का या चर्चा का श्विर नहीं है यह एक रिजल्ट ओरियेंटेट आउटकम ओरियेंटेट एक पॉसिरिव आउट्रूप के साथ कॉंगेस को रिएनरिजाइज करने के लिए और भाजपा न जिस पकार काउंग को गवर्नेंच करना चाहिए था वो हर मोर्च पर फेल हुए हैं तो एक जमेदार विपक्ष भूमेकाने बाना कॉवलेशन राजनीत में कैसे एंडिये को चुनाती देना और कॉंग्रेस को और सशक्त करना क्योंकि राजनीत के चुनाती हैं सामने आने लिए उसका मुकाबला करना जनता का विश्वास जीतना इन तमाम इसूद पर चर्चा होगी और हमें खुशी है मुझे खुशी है कि एक बात पुने राजिस्तान को चुना है इस एसी के शिवर को करने के लिए राहुल गांदी जी प्रेंकर गांदी जी हम सब यहां पर र लिए उनकी उम्बर 40 साल से कम है तो युवाओं को प्राथमिक्ता दी है ताकि जो ग्राउंड का फीडबैक है वो सिधा उन युवा निताओं से लें जो देश पे उतर पूर में दक्षिन भारत से जहां से भी मारे युवा साती आते हैं अग्रिम संगंट के लोग हैं प् मुझे लगता है कि इस शिवर के पश्चाद जल्द संग्ठनात्मत जो चेंजिस सरकार को पार्टी को करने वो भी करेंगे एक नई उर्जा का संचार होगा और हम सब लोग जो कॉंगेस के लोग हैं हमारे सब साती सयोगी हैं हम सब मिलकर आने वाले तमाम विदान सभा के चुनाव और रंत में जो 24 में लोकसवा चुनाव होगा उसके तयावनों पर पूरा अभी से हम प्रपैर करेंगे लिक को वद उम्मीद हैं जनता भी एक चाहती है कि भाजपा के शार्चन से मुक्ति कैसे मिले एक या दो राज्यों में चुनाव जीतने से मतलब यह नहीं ह कि भाजपा को क्लीन चिट मिल गई है उनके सारे पाप धुल गए हैं जिस पकार से एक आक्रमक राजनीत हो रही है आरुपतारुपी राजनीत हो रही है जाती धर्म बिरादी के नाम पर लोगों को उकसाया जा रहा है देश के अनेक राज्यों में अनकलक वार्दातों को अन्जाम दिया जाता है उसकी निंदा कोई करता नहीं है तो कही ना कहीं लोग भी चाहते हैं कि अमन चैन प्यार मुहबत बरकरार रहे और तुश्ता सुद्रे रोजगार लोगों को मिले देश और दुनिया की जो पतिश्चित संस्ताइं हैं सरकार के खुद के आकड़े ह कहते हैं कि भुकमरी में भारत का जो रैंक है लगातार बढ़ता जा रहा है पीडेम प्रेस में जो हमारा रैंक इसमें गरावत आई है को पोशन में हम लोग आगे बढ़ते चले जा रहे हैं जो एने फचेस नाशनल फैमिली हेल्थ सर्वे आया है उसमें तमाम बातों में जिकर किया है सरकार के खुद के आगड़े बताते हैं कि एकॉनमी एक टेल स्पिन में जा चुकी है मुझे याद एक करोना काल में केन के सरकार ने खोशना करी थी कि 20 लाख करोड़ रुपे का एक आर्थिक पैकेज हैं इस्टिमिलिस पैकेज हम लोग देंगे वो 20 लाख कर रुपे गए कहां किस उद्योग को मिले हैं किस मद्यमबर को मिले हैं और केन की सरकार लगातार जो हमारे देश के राष्ट संपतियां हैं उसको बेचे चले जा रही है जब भाजपा वेपक्ष में थी तो डिसिन्वेस्मेंट का विरोध किया डिरेक्ट बेनिफेट ट्रा इन शिवर के माध्यम से हम सब इस सवाल पूछेंगे और बताएंगे कि इन लोगों ने हर जगए दोहरे मापदर्ण अपनाए हैं इसलिए जो भारत की बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं रेलवे हैं एरलाइन्स हैं एरपोर्ट हैं कोल कंपनियां हैं बिजली कंपनियां हैं और चंद लोगों के फाइदे के लिए पेच रहे हैं आज बिजली संकट देश में आ गया क्या भारत सरकार को पहले त्यारी नहीं करनी चाहिए थी अगर आपको कोल आयात करना है इसके परमिशन पहले नहीं देनी चाहिए थी तो बैनेजमेंट जो है एकॉनमी का इंफर् अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेर एंड सस्क्राइब जरूर करें और बेल आइकल को दबाना ना भूले ताकि आपको आपके इलाके और प्रदेश की खबरे सबसे पहले मिले